नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे द्वारा हिंदी प्रश्नोत्तरी श्रृंखला का आयोजन किया जा रहा है, जिसके माध्यम से आप सभी के लिए 10 प्रश्न प्रतिदिन, वो भी जो कि विगत परीक्षाओं में पूछे गए हैं, उन प्रश्नों का यहाँ पर संकलन किया गया है, जिसके माध्यम से आपको 10 प्रश्नों के सही उत्तर एवं उनकी संपूर्ण व्याख्या एवं बाकी विकल्प गलत क्यों हैं, इन सभी के बारे में आप स्वयं कारण जान सकें। तो इस संदर्भ को लेकर यहाँ पर इन प्रश्नों का संकलन किया गया है और इन 10 प्रश्न प्रश्नों के माध्यम से आपको कहीं ना कहीं पेपर का लेवल और पेपर में पूछे गए प्रश्नों के माध्यम से आपको ये मालूम चल पाएगा कि वास्तव में पेपर में प्रश्न कैसे आते हैं और हमें क्या ध्यान रखना पड़ता है ताकि गलतियों की संभावना कम से कम रहे। तो बिना कोई देरी किए यहाँ पर इस श्रृंखला का पार्ट नंबर छः जो कि मैं आज लेकर आया हूँ, तो बिना कोई विलंब किए यहाँ पर आपके लिए पार्ट छः का पहला प्रश्न है, निषिद्ध शब्द का विलोम है। तो सबसे पहले आप सभी को ये मालूम होना चाहिए दोस्तों कि निषिद्ध शब्द का तात्पर्य क्या होता है, क्योंकि कई बार एकल शब्द या वाक्यांश के लिए एक शब्द के रूप में भी ये प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले निषिद्ध शब्द का तात्पर्य होता है जिस बात में या जिस वाक्य में रुकावट का भाव हो, अर्थात जहाँ पर विरोध किया गया हो या रोका गया हो या बाध्य किया गया हो, उसे बोलते हैं निषिद्ध। और इसका सही विलोम क्या होगा? तो यहाँ पर विकल्प नंबर तीन जहाँ पर लिखा हुआ है विहित, उसका तात्पर्य क्या होता है दोस्तों? उचित, या जिसके लिए बाध्यता नहीं हो या रुकावट नहीं हो या जो जो कार्य करने योग्य हो। तो इस प्रकार से निषिद्ध शब्द का सही विलोम क्या होगा दोस्तों? विहित। अब यहाँ पर विकल्प नंबर एक व दो को आप सब जानते हैं क्या होता है, लेकिन विकल्प नंबर चार कई सारे मित्रों को इसका अर्थ पता नहीं होगा और कई सारे मित्र इसका अर्थ जानते होंगे। तो यहाँ पर मैं इस शब्द का अर्थ आपको बताने की कोशिश करूँगा कि यहाँ पर लिखा हुआ है आदृत, और इस शब्द का तात्पर्य होता है दोस्तों जिसका आदर किया गया हो, अर्थात सम्मानित व्यक्ति। अब यहाँ पर अगर आप इस शब्द की एक छोटी सी जानकारी और प्राप्त करना चाहें तो ये शब्द अपने आप में क्या है दोस्तों? ये शब्द हैं अपने आप में विशेषण। तो इस शब्द की प्रवृत्ति कैसी है? एडजेक्टिव टाइप की है, और इस शब्द का तात्पर्य है जिसका आदर किया गया हो उसे बोलते हैं आदृत। अगला प्रश्न है यहाँ पर आप सभी के लिए दोस्तों कि निम्नलिखित में से जंगम का उपयुक्त विलोम क्या होगा? तो सबसे पहले आप सबको ये जानना है दोस्तों कि जंगम शब्द का तात्पर्य क्या होता है। जंगम शब्द का तात्पर्य होता है दोस्तों गतिशील, अर्थात जो चलता फिरता हो, जो चलने योग्य हो, उस पशु पक्षी इंसान सबको क्या बोलते हैं? जंगम। और इसका विलोम क्या होगा दोस्तों? जो स्थिर हो या जो चलता नहीं हो, तो इसके रूप में सही विकल्प क्या होगा? ऑप्शन नंबर चार, अर्थात स्थावर। अब इन दोनों शब्दों को आप एकल शब्द या वाक्यांश के लिए एक शब्द के रूप में भी अवश्य रूप से याद रखें, क्योंकि दोनों शब्द वाक्यांश के रूप में एक शब्द के रूप में पूछने योग्य शब्द हैं। जंगम जो गतिशील हो, स्थावर जो स्थिर हो। इसके बाद में विकल्प नंबर एक देख लीजिए, विहंगम, जो कि पक्षी का पर्यायवाची है, जो कि आपको याद होना चाहिए। सूक्ष्म सब जानते हैं आप। और अगला विकल्प है अगम, तो जहाँ पर जाया ना जा सके, ये भी एक एकल शब्द के रूप में पूछा गया शब्द है। जहाँ पर जाया ना जा सके उसे क्या बोलते हैं दोस्तों? अगम बोलते हैं। अगला प्रश्न है आपके लिए, निम्नलिखित में से मुक्त का सही विलोम क्या होगा? तो सबसे पहले आप सबको पता होना चाहिए कि मुक्त शब्द का सही अर्थ क्या होता है। मुक्त का मतलब होता है खुला हुआ या स्वतंत्र, तो उसका विलोम क्या होगा? बंधा हुआ या बद्ध। तो यहाँ पर विकल्प नंबर एक इस प्रश्न के लिए सही आंसर होगा। बाकी तीनों शब्दों के अर्थ आप जानते हैं। मंद का अर्थ होता है धीमा, रिक्त का अर्थ होता है खाली, और दोष का अर्थ जानते हैं आप। तो यहाँ पर तीनों शब्दों की व्याख्या करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगला प्रश्न है आपके लिए, विस्तीर्ण शब्द का सही विलोम क्या होगा? दोस्तों कई बार एग्जाम्स में पूछा गया, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। इसका एक विकल्प जो कि नीचे दब रहा है उसको मैं यहीं लिख देता हूँ। जो विकल्प नीचे दबा हुआ है विकल्प नंबर चार, वो यहाँ पर लिखा हुआ है विकल्प नंबर चार आपके लिए विस्तीर्ण, सॉरी विकीर्ण। विकल्प नंबर चार क्या है? विकीर्ण। तो यहाँ पर चारों विकल्पों में से हमको चयन करना है सही विकल्प का। तो उससे पहले हम सबको ये पता होना चाहिए कि विस्तीर्ण शब्द का तात्पर्य क्या होता है। विस्तीर्ण शब्द का तात्पर्य होता है दोस्तों फैला हुआ, जो फैला हुआ है उसे बोलते हैं विस्तीर्ण। तो इसका विलोम क्या लेंगे अपन? जो कि सिकुड़ा हुआ हो या जो फैला हुआ ना हो उसे बोलते हैं संकीर्ण। तो यहाँ पर चारों विकल्प, चौथा विकल्प यहाँ पर मैंने आपको बताया था विकीर्ण, और विकीर्ण और विस्तीर्ण एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, क्योंकि दोनों शब्दों का तात्पर्य एक ही होता है। और संकीर्ण शब्द का तात्पर्य होता है जो संकीर्ण या फैला हुआ न हो। उत्कीर्ण का तात्पर्य होता है दोस्तों लिखित, अर्थात किसी के द्वारा किसी पट पर लिखित कर दिया गया हो उसे बोलते हैं उत्कीर्ण। और विकल्प नंबर तीन है यहाँ पर अनुत्तीर्ण, जिसका तात्पर्य होता है जो पास न हो या फेल होने वाले व्यक्ति को बोलते हैं अनुत्तीर्ण। अगला प्रश्न है यहाँ पर आप सभी के लिए, शिक्षक ध्यान से देखिए दोस्तों, बहुत अच्छा प्रश्न है। शिक्षक बड़ा भारी बृहस्पति अनेकार्थी शब्द का समानार्थी है, अर्थात आपको इस प्रश्न में कौन सा विकल्प चूज करना है जिस विकल्प का तात्पर्य ये सभी शब्द होते हों। ये सभी शब्द किसी एक शब्द का तात्पर्य होंगे। तो सबसे पहले आपको विकल्प नंबर एक यहाँ पर दे रखा है गुरु, और विकल्प नंबर दो है दीर्घ, विकल्प नंबर तीन है ऋषि और विकल्प नंबर चार है अरुण। तो यहाँ पर सही जवाब कौन सा होगा दोस्तों? विकल्प नंबर एक गुरु। विकल्प नंबर एक गुरु से ही क्यों होगा? क्योंकि गुरु का तात्पर्य शिक्षक भी होता है, सब जानते हैं। गुरु का तात्पर्य बड़ा भी होता है और गुरु का विलोम क्या होगा दोस्तों? लघु। ध्यान रखिएगा, गुरु का विलोम क्या होगा? लघु। और भारी जो भी गुरु का अर्थ होता है, और बृहस्पति जो ग्रह हैं उसे सब ग्रहों का गुरु बोलते हैं, देवताओं का गुरु बोलते हैं, इसलिए वो भी क्या होते हैं? गुरु। यहाँ पर गुरु और दीर्घ में ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन गुरु शब्द का अगर विलोम आपसे पूछ लिया जाए तो आपको हमेशा चूज करना होगा गुरु का लघु और दीर्घ का ह्रस्व। दीर्घ शब्द के लिए आपको ह्रस्व शब्द को चूज करना होगा छोटा। और ह्रस्व शब्द को आपको ध्यान रखिए दोस्तों, ये होता है आप जो लिखते हैं ह्रस्व शब्द आप इस प्रकार से लिखते हैं तो ध्यान रखिएगा इस शब्द को ऐसे ना लिखिए, ये शब्द इस प्रकार से सही होता है। ठीक है दोस्तों। और अगला विकल्प है अरुण। अरुण शब्द सूर्य का पर्यायवाची होता है और इसी के साथ साथ लाल रंग को भी अरुण बोलते हैं और सूर्य के सारथी को क्या बोलते हैं दोस्तों? अरुण बोलते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, यह भी बहुत अच्छा प्रश्न है। मशीन, आराम, आज से पिछला दिन, आज से अगला दिन आदि सभी शब्द किस शब्द के अनेकार्थी हैं? तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर सही विकल्प कौन सा होगा। विकल्प नंबर चार, कल का तात्पर्य मशीन होता है, अर्थात कल पुर्जे के रूप में, और आराम को भी बोलते हैं। अपन देसी भाषा में या ग्रामीण परिवेश में इस शब्द का प्रयोग बहुत ऐसे करते हैं। कल इसे बोलते हैं आराम, और आने वाला कल और बीता हुआ कल आप जानते हैं सब इसे। और इसके अलावा कल सुंदर का रूप भी होता है, कल का तात्पर्य सुंदर भी होता है। तो यहाँ पर कल जो विकल्प नंबर चार है वो सही हो जाएगा। बाकी तीनों शब्दों को आप जानते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, पत्र शब्द का अनेकार्थक शब्द समूह सही है। प्रश्न को ध्यान से अवश्य पढ़ें, सही नहीं है तो उसको ध्यान से पढ़ें और सही है तब भी ध्यान से पढ़ें, क्योंकि संभवतया अपन हर प्रश्न को उस दृष्टि से देखते हैं कि सही है, नहीं शब्द अगर प्रश्न में आता है तो हम अवश्य रूप से उसे भूल जाते हैं।
तो अवश्य रूप से आप प्रश्न को ध्यान से पढ़ें। यहाँ पर पत्र शब्द का अनेकार्थक शब्द समूह सही है, तो यहाँ पर अपन सही विकल्प का चुनाव करते हैं। तो विकल्प नंबर दो यहाँ पर आपके लिए सही ऑप्शन हो जाएगा। पत्र के लिए पत्ता, चिट्ठी और पंख तीनों शब्द पत्र शब्द के अनेकार्थी शब्द हैं। बाकी पन्ना, पंख, मोती सब शब्दों को आप जानते हैं, सबका अर्थ आप जानते हैं। तो यहाँ पर केवल विकल्प नंबर दो ही सही होगा। अगला प्रश्न है आपके लिए, निम्नलिखित में से अनमेल, ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों, अनमेल प्रश्न में पढ़ने में गलती ना करें। अनमेल पूछा है यहाँ पर, निम्नलिखित में से अनमेल अनेकार्थक शब्द हैं। इसके विकल्प आपके लिए यहाँ पर हैं, विकल्प चारों आप देख लीजिए। हंस शब्द का तात्पर्य अनेकार्थक रूप में क्या होता है दोस्तों? मराल को हंस बोलते हैं, अर्थात मराल हंस का पर्यायवाची है। सूर्य को भी हंस बोलते हैं अनेकार्थक रूप में, और घोड़ा को भी हंस बोलते हैं। और उसके बाद में हरि शब्द का तात्पर्य यहाँ पर दे रखा है अनेकार्थक रूपों में, तो यहाँ दीने दिए गए तीनों शब्द अनेकार्थक रूप में हरि शब्द के अनेकार्थी हैं। लेकिन यहाँ पर विकल्प नंबर चार को भी ध्यान से पढ़ लीजिएगा। धन का तात्पर्य जोड़ होता है, आप जानते हैं जोड़, धन प्रक्रिया जो होती है गणित में से धन बोलते हैं, जोड़ने की प्रक्रिया को। उसके बाद में संपत्ति, संपत्ति जो कि धन का एक पर्यायवाची है। और पारितोषिक, इनाम जो मिलता है वो या तो कैश मिलता है या कोई ना कोई वस्तु मिलती है, तो उसे भी धन बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर विकल्प नंबर तीन आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों, नग शब्द का अनेकार्थी यहाँ पर एक भी नहीं है। नग शब्द का अनेकार्थी यहाँ पर एक भी नहीं है, तो यहाँ पर विकल्प नंबर तीन आपके सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके लिए प्रश्न नंबर नौ, कर शब्द का उपयुक्त अनेकार्थक समूह है। प्रश्नों को पढ़ने में किसी प्रकार की गलती ना करें दोस्तों, वही सबसे महत्वपूर्ण है। अगर प्रश्न आपको समझ में आता है तो जवाब देने में आसान रहेगी, अगर प्रश्न आपको समझ में नहीं आ पाता है तो जवाब देने में कठिनाई अवश्य होगी। तो अगला प्रश्न है आपके लिए, कर शब्द का उपयुक्त अनेकार्थक समूह है। तो यहाँ पर मैं आपको सही जवाब की ओर ले चलता हूँ। इसका विकल्प नंबर चार सही होगा। कर का तात्पर्य हाथ होता है, कर का तात्पर्य होता है किरण, और करना क्रिया का जो मूल धातु है वो कर होता है। और इसके बाद में बाकी यहाँ पर आप जानते हैं क्री, क्रिया का मूल रूप है, कर क्रिया का मूल रूप है, जो कि धातु रूप है, क्री। उसके बाद में क्रिया आप जानते हैं, इसके बाद जो लिखा है विशेषण आप जानते हैं। इसके बाद में विकल्प नंबर दो में लिखे हुए तीनों वर्ड, सुधाकर मतलब सुधाकर किसका पर्यायवाची है? भगवान चंद्रमा का। हिमकर किसका पर्यायवाची है? चंद्रमा का। क्योंकि सुधा यानी होता है अमृत, और जो अमृत की वर्षा करता है उसे चंद्रमा बोलते हैं, और जो हिम की वर्षा करता है उसे भी चंद्रमा बोलते हैं। तो हिमकर और सुधाकर किसका पर्यायवाची है? चंद्रमा का। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आप सभी के लिए एक साथ ही पर्यायवाची, विलोम शब्द, एकार्थी, अनेकार्थी, वाक्यांश के लिए एक शब्द, सभी प्रकार के शब्दों को मैं एक साथ लेके चल रहा हूँ। और दिवाकर शब्द सूर्य का पर्यायवाची होता है, भगवान सूर्य को दिवाकर बोलते हैं। दिवा दिवा मतलब दिवस, कर मतलब करने वाला, दिन को करने वाला क्या होता है? सूर्य होता है। इसके बाद में विकल्प नंबर तीन पर चलिए आप, दुष्कर, जिसे करना कठिन हो। वाक्यांश के लिए एक शब्द के रूप में बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसे करना कठिन हो, दुष्कर। पीकर एक क्रिया है और खाकर भी एक क्रिया है। इसके बाद में अगला प्रश्न है जो कि आज का अंतिम प्रश्न होगा आपके लिए। कमल, मोती, पानी में उत्पन्न होने वाला, इन सभी के लिए अनेकार्थी शब्द कौन सा होगा? तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले सही विकल्प की बात करते हैं अपन। जलज शब्द का तात्पर्य होता है कमल, सब जानते हैं आप, अर्थात जलज शब्द कमल का पर्यायवाची है। उसके बाद में मोती, जो भी मोती भी पानी पानी के अंदर ही होता है, इसलिए मोती को भी जलज बोलते हैं। और पानी में उत्पन्न होने वाली हर वस्तु को क्या बोलते हैं दोस्तों? जलज। चाहे मछली हो, चाहे मेंढक हो, चाहे कुछ भी हो, पानी के अंदर पैदा होने वाले हर जीव को क्या बोलते हैं? जलज बोलते हैं। तो यहाँ पर विकल्प नंबर एक सही हो जाएगा। बाकी विकल्प नंबर दो, जलद का तात्पर्य क्या होता है? जल देने वाला, अर्थात बादल शब्द का पर्यायवाची होता है जलद। अगला विकल्प है इंद्रधनुष, सब जानते हैं, सप्तरंग वाला होता है। और पयोधर, पयोधर भी दोस्तों क्या होता है? बादल का पर्यायवाची होता है। इसे समुद्र का पर्यायवाची भी बोल सकते हो आप, लेकिन पयोधर बादल का पर्यायवाची भी होता है और समुद्र का। इस प्रकार से दोस्तों आज के जो दस प्रश्नों की श्रृंखला थी वो पूरी हुई, और आगे भी इसी प्रकार श्रृंखला से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।